मध्य प्रदेश में नशा मुक्ति के खिलाफ अभियान जारी है। मंडला के ग्राम पंचायत अहमदपुर में नशा मुक्ति के अभियान के तहत रैली निकाली गई, जिसके माध्यम से लोगों को नशे के खिलाफ जागरूक किया गया। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के द्वारा नशा मुक्ति अभियान के आदेश दिए गए हैं, जिसके बाद प्रदेश भर में अभियान चलाया जा रहा है। मंडला ज़िले में भी नशा मुक्ति का असर देखने को मिल रहा है। ग्राम पंचायत अहमदपुर में महिला और पुरुषों ने एकत्रित होकर रैली निकाली। इस रैली के दौरान लोगों को नशे से दूर रहने के लिए जागरूक किया है। इस अभियान को सफल बनाने के लिए जिला पंचायत उपाध्यक्ष कमलेश तेकाम, नायब तहसीलदार साक्षी शुक्ला, चौकी प्रभारी जसवंत सिंह राजपूत मौजूद रहे।
मध्य प्रदेश के अपने मुखिया मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान नशा मुक्ति को लेकर सख्त हैं। वैसे अहमदपुर ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत की जो सारी महिलाएँ पुरुष जो है वो भी नशा मुक्ति को लेकर आज रैली निकाले हुए हैं। उसमें उपस्थित हैं अपने कमलेश तेकाम जी, जिला पंचायत उपाध्यक्ष, नायब तहसीलदार जी साक्षी शुक्ला जी हैं और क्षेत्रीय पुलिस चौकी के चौकी प्रभारी जसवंत सिंह राजपूत जी। अब इनसे जानना चाहेंगे कि नशा मुक्ति का जी प्रभाव कहाँ तक जाएगा।
जैसा कि अहमदपुर में देख रहे हैं कि इतनी जनता जागरूक होकर और एक नशा मुक्ति अभियान के तहत आज रैली के माध्यम से जन जागरूकता अभियान के द्वारा नशा मुक्ति में जागरूक जनता को कोशिश की जा रही है इनके द्वारा कि नशा करना एक शारीरिक, आर्थिक और सामाजिक तीनों तरह का नुकसान है। तो ऐसा फिर भी बैठकों में समझाना पड़ेगा लोगों को। जैसे कि पेशा एक्ट में भी ये सारी चीज़ें प्रशासन के द्वारा बताई जा रही हैं हर गांव में। यहाँ पे पता नहीं, मुझे जानकारी नहीं है बैठक हुई कि नहीं हुई। जैसा कि इन्होंने बताया कि यहाँ का सरपंच ही उसमें लिप्त रहता है, तो ये गलत चीज़ है। एक मुखिया होकर जैसे गांव वालों ने बताया कि स्कूल के सामने चार पांच दुकानें हैं जो अवैध तरीके से वहाँ पे स्थापित हैं और स्कूल कैंपस में वैसे भी रूल्स के मुताबिक सौ मीटर की दूरी तक कोई भी इस टाइप का बिजनेस नहीं कर सकता और वैसे भी यहाँ कोई लाइसेंस नहीं है। और मंडला में तो पूरे ग्रामीण एरिया में जिस तरीके से शराब घूम घूम कर बेची जा रही है वो गलत है। और हम लोग कुछ ना कुछ ऐसा आंदोलन के माध्यम से हम एक यहाँ से शुरुआत कर देते हैं कि हर गांव में जो ग्राम सभा की बैठकें होती हैं उसमें भी बताया जाएगा कि ये कहीं पे भी ग्रामीण एरिया में जो बाहर से शराब लाई जा रही हैं और इस तरीके से जो बेची जा रही हैं तो ये गलत है। और ये आंदोलन और ऐसी रैली के माध्यम से चाहे तो उसको बंद किया जा सकता है और
टपरे में शराब की बिक्री होती है, जिससे अभी बीच में एक घटना हुई थी, एक बच्ची को शराब के नशे में मारपीट की गई थी, उसकी ये घटना थाने में गई थी, उसके बाद भी उसके ऊपर केस हुआ, जमानत होकर आज बाहर है, फिर वो शराब पी के वही घटना करेगा। तो अतिक्रमण को लेके यदि अतिक्रमण हट जाएगा वहाँ से तो शराब की दुकान ही हट जाएगी, तो आपके द्वारा क्या कार्रवाई की जाएगी?
अ, बिल्कुल, इस मामले को मेरे सामने ग्रामीणों के द्वारा भी और संबंधित सभी व्यक्तियों के द्वारा संज्ञान में लेकर आया गया है, जिसके पश्चात प्रशासन के द्वारा जो भी न्यायोचित कार्यवाही है वो अब प्रक्रियाधीन है और हम लोग यथाशीघ्र इस पर कार्यवाही करने के लिए तैयार हैं, तत्पर हैं। साथ ही मैं ये कहना चाहूँगी कि हमारी जन सहयोग और ग्रामीणों का सहयोग इसमें सर्वाधिक अपेक्षित है। तो प्रशासन, शासन और जनता जब तीनों पिलर मिल करके कार्य करेंगे तो मुझे लगता है हमारा ये कार्य जो है सफलतापूर्वक संपन्न हो पाएगा, अतिक्रमण भी हटेगा, साथ ही साथ जो मानसिकता है शराबबंदी को लेकर के उसमें भी हम सभी कार्यवाही करेंगे। इसमें जनता के द्वारा जो सहयोग इस समय दिया जा रहा है, हमारी महिलाएं आगे आके काम कर रही हैं, तो ये बहुत ही एक सकारात्मक कदम है। इसमें प्रशासन पूर्ण सहयोग दे रहा है। शासन की कोई भी योजना है तो वो ग्रामीण स्तर पर तब तक लागू नहीं हो सकती है जब तक उसमें जन सहयोग ना हो। तो उसको एक अभियान के रूप में हम सभी, पुलिस हमारा प्रशासन है और स्वयं कलेक्टर महोदया के द्वारा ग्राम-ग्राम जाकर भ्रमण किया जा रहा है। तो ये इस बात का संकेत है कि नशा मुक्ति केवल एक अभियान के रूप में न रहकर धरातल पर क्रियान्वित हो सके और प्रत्येक व्यक्ति इस बात को समझ सके कि हम सभी शराबबंदी हमारे समाज के लिए, हमारे समाज के उत्थान के लिए बहुत ज़रूरी है और हमारी आने वाली पीढ़ी, जो हमारे बच्चे हैं, वो भी इस चीज़ को लेकर जागरूक हो सकेंगे, ताकि जिस नशे के दौर से हम सभी गुजर रहे हैं, जिसकी बुराइयों को हम झेल पा रहे हैं, वो हमारे बच्चे ना झेलें आगे जाके। धन्यवाद।
मैडम, शराब शराबबंदी के लिए क्या कदम उठाना चाहिए जिससे शराबबंदी ग्रामीण क्षेत्र में रुक जाए?
बिल्कुल, जैसा कि अभी सर ने भी बोला, पेसा अधिनियम जो आया हुआ है उसमें ग्राम सभा को इतना सशक्त किया गया है कि ग्रामीण महिलाएं और पुरुष जो समिति के सदस्य होंगे वे किसी राजनीतिक रूप से प्रभावित नहीं रहेंगे, निष्पक्ष होकर पूरे सामाजिक स्तर पर इसमें कदम उठा सकते हैं और निर्णय ले सकते हैं। तो मैं मानती हूँ कि इसमें अभियान के साथ-साथ हम सभी कागजी कार्यवाही केवल ना करके धरातल पर इसमें काम कर।
के द्वारा क्या क्या इस क्षेत्र में कार्रवाई की गई?
नशा मुक्ति अभियान के अंतर्गत थाना बमनी पुलिस के द्वारा करीब 100 प्रकरण तैयार किए गए हैं। 100 आरोपियों के विरुद्ध कार्रवाई की गई है, उनके विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध किए गए हैं और न्यायालय में चालान पेश किए गए हैं।
तो यहाँ पे जो अभी पिछले कुछ महीने पहले जो घटना घटी थी अहमदपुर पे, उसके बाद भी वहाँ पे टपरों में स्कूल से 100 मीटर 50 मीटर की दूरी पे ना पाउच बेचने का अधिकार है, तो यहाँ तो शराब बिक रही है, उस पर आपने कुछ कार्रवाई की?
देखिए, जो स्कूल के आसपास जितने भी ये जो दुकानें संचालित हैं, चाहे किराना दुकान हो या अन्य प्रकार की दुकान है, सभी दुकानों की तलाशी ली गई थी, जिनके द्वारा मादक पदार्थों का विक्रय किया जा रहा था, उनके विरुद्ध कोटपा अधिनियम के तहत और अन्य के विरुद्ध जिनके यहाँ अवैध शराब पाई गई थी उनके विरुद्ध शराब के प्रकरण पंजीबद्ध किए गए हैं।
और आगे क्या कार्रवाई की?
आगे ये तैयारी है कि जैसे कि अभी ग्रामीणों ने ज्ञापन दिया है। मैं उनसे ये अपेक्षा करता हूँ कि आप ज्ञापन में नाम का उल्लेख भी करें और साथ ही साथ यदि आपके गांव में कोई शराब लेकर आता है तो सामूहिक रूप से आप लोग उनको रोकें, उनके फ़ोटो खींचे, वीडियो बनाएं और पुलिस को सूचना दें। तत्काल पाँच मिनट में पुलिस वहां पहुंचकर कार्रवाई करेगी। इस कार्यक्रम के दौरान इस गांव का जो लिस्टेड गुंडा बदमाश है परमानंद साहू, उसके विरुद्ध मैंने मेरे द्वारा चार पाँच बार कार्रवाई की गई है। कलेक्टर मैडम के यहाँ इसका जिला बदर प्रस्तावित है।
ग्रामीणों से जानना चाहेंगे कि इस नशा मुक्ति अभियान को लेकर उनका उनकी क्या राय है। तो आप यहाँ पे नशा मुक्ति अभियान का आज पूरे गांव की महिलाएं, पुरुष, सारे लोग यहाँ पे एकत्रित हैं, प्रशासन भी, पुलिस प्रशासन, राजस्व, जिला पंचायत से है।
जी। जी। जी।
तो आपकी क्या शिकायत क्या है गांव में नशा को लेकर?
सर क्या है, नशा को लेकर लगातार हमारे ग्राम पे इतने लोगों पे, युवा पीढ़ियों पे प्रभाव पड़ रहा है इस नशा का कि तकरीबन एक मैं आपको बता दे रहा हूँ, एक आंकड़ा है एक वर्षों में 20 से 25 युवा पीढ़ी जो है शराब की नशे के कारण उनकी मौत हो गई। रिसेंटली अभी तीन दिन पहले एक घटना आई हुई है कि वो शराब पी करके और आग पे ही झुलस गया। तो ये ऐसी घटना ही है। और दूसरी चीज़, महिलाओं को और ग्रामवासियों को रोड पे इसलिए उतरना पड़ रहा है कि पहले की अपेक्षा आज हमारे ग्राम पे बाहरों से मदिरा, शराब रोज़ विक्रय करने फोर व्हीलर में, टू व्हीलर में आ रही हैं। दुकान दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, जिसके कारण युवा पीढ़ियों पर बहुत बुरा असर हो रहा है। इस कारण महिलाएं रो, रो, रोड में शो करने के लिए उतरी हैं। और दूसरी चीज़, वो यदि इस पर प्रशासन शासन कार्रवाई नहीं करती तो आगे जन आंदोलन करने की भी तैयारी है।
अभी ग्रामीणों का कहना है कि यहाँ सरपंच के परिवार के द्वारा भी शराब बनाई जाती है और बेची जाती है, क्या सच्चाई क्या है?
सच्चाई अब ग्रामीणों का जो कहना है उसमें सत्यता है कि पूर्व अभी ये त्रिस्तरीय चुनाव जो हुआ इसमें सरपंच हुए हैं, उनके द्वारा भी ये विक्रय किया जा रहा है। हालांकि उनको एक दो बार ग्रामीणों जनों द्वारा जो है समझाइश दी गई है। अब देखना है क्या उस पर वो कार्रवाई करते हैं, क्या बंद करते हैं या नहीं करते। और अब इस पर प्रशासन की पूरी नज़र रहेगी और पुलिस प्रशासन की नज़र रहेगी इस पर।
आपके गांव में शराब को लेकर बहुत ज़्यादा भ्रांतियां हैं और यहाँ पे अवैध शराब बहुत बेची जा रही है, आपका क्या कहना है?
मेरा यही कहना है कि यहाँ शराब तो सबसे पहले पूरी तरह से बंद हो और जो हमारे यहाँ शराब के लोग बाहर से लेके भी आते हैं वो भी बंद हो, आना उनका बिल्कुल बंद हो जाए। यहाँ स्कूल के आसपास भी ये शराब बेची जाती है वो भी बंद हो जाए। माने पूरी तरह से हम लोग यही सोचते हैं कि यहाँ शराब बंद हो जाए।
और शराब की वजह से
शराब की वजह से बहुत से लोग माने फांसी लगा लेता है, कोई आत्महत्या करने की कोशिश बहुत करते हैं शराब पी
शराब पीकर।
कई के घरों में मारपीट होती है।
के। मारपीट होती है, औरतों को घर से निकाल देते हैं, मतलब बहुत सी उनके साथ महिलाओं के साथ समस्याएं चलती हैं।
भगा देते हैं घर से। बहुत सी प्रॉब्लम है यहाँ।
तो हमारा तो यही कहना है कि पूरी तरह से शराब यहाँ बंद ही हो जाए।
तो आप लोग ये आंदोलन नशा मुक्ति को लेकर चला रहे हैं, इसमें तो प्रशासन आपके साथ है, आगे और क्या आपके द्वारा और क्या आंदोलन चलाया जाएगा?
जी। अभी तो बस नशे मुक्ति का सोचे हम लोग।
और इसके आगे अब फिर
क्या क्या नाम क्या है?
मेरा नाम अंजलि रघुवंशी।
बहरहाल इस रैली के दौरान ग्रामीण जन मौजूद रहे, जिन्होंने इस अभियान को सफल बनाने के लिए भरपूर साथ दिया। मंडला से सलीम खान की रिपोर्ट।